नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस लेक्चर में हम पिछले हफ्ते के Current affairs के जितने इंपॉर्टेंट MCQs बन सकते हैं उसके आधार पे आज डिस्कस करेंगे। तो शुरू से लेकर अंत तक आज के इस वीडियो को आप जरूर देखिएगा, क्योंकि जितने भी टॉपिक्स हैं ना वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। यहां से आपसे परीक्षा में प्रश्न पूछे जाने की संभावना अधिक हो जाता है और जितने भी मल्टीपल चॉइसेस क्वेश्चंस आपके सामने प्रस्तुत किए जाएंगे सारे क्वालिटी वाले क्वेश्चंस हैं और आप ध्यानपूर्वक इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने की पूरी कोशिश कीजिएगा। शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से बोलना चाहूंगा कि अगर आप Competition Community से जुड़ना चाहते हैं तो Competition Community के Mobile Application को जरूर डाउनलोड कर लें। यहाँ पर छत्तीसगढ़ में जितने भी प्रतियोगी परीक्षाएं हैं उन सबके लिए बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, बहुत सारे कंटेंट, बहुत सारे मटेरियल अवेलेबल हैं। तो आप बेहतर तरीके से प्रिपरेशन करना चाहते हैं, एक बेहतरीन टीम के साथ करना चाहते हैं, बेहतरीन कंटेंट के साथ करना चाहते हैं, तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके डायरेक्ट आप Competition Community का Mobile Application डाउनलोड कर सकते हो, या फिर गूगल प्ले स्टोर पर Competition Community सर्च करके भी वहां से आप हमारे Mobile Application को डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब आप लोग करते रहिएगा। ठीक, चलिए तो आज के इस लेक्चर में जो हमारा सबसे पहला टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। यहां से प्रश्न, प्रश्न पूछे जाने की संभावना आपकी बन जाती है, क्योंकि कई एग्जाम्स में आप लोग को नीति आयोग से रिलेटेड क्वेश्चंस देखने को मिलता ही है, तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्वेश्चन क्या है कि हाल ही में नीति आयोग का नया उपाध्यक्ष यानी कि वाइस प्रेसिडेंट किसे अपॉइंट किया गया है। सबसे पहले अगर हम प्रेसिडेंट की बात करें तो आप सभी को पता है कि नीति आयोग का प्रेसिडेंट कौन होता है। नीति आयोग का प्रेसिडेंट होता है हमारे देश का प्रधानमंत्री। और वाइस प्रेसिडेंट कौन होते हैं और किनके द्वारा नियुक्त किए जाते हैं? तो हमारे देश के प्रधानमंत्री द्वारा ही जो है वो वाइस प्रेसिडेंट नियुक्त किए जाते हैं, ये भी बात याद रखिएगा। तो तत्कालीन अध्यक्ष कौन है? तो हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी नीति आयोग के तत्कालीन अध्यक्ष है, क्योंकि ये देश के प्रधानमंत्री है। अब सवाल आता है कि हाल ही में नीति आयोग का उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन बी जो है इसका सही आंसर होगा सुमन बेरी को हाल ही में नीति आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। सुमन बेरी को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में बहुत बड़े ज्ञाता के रूप में जाना जाता है, क्योंकि उन्नीस सौ बयानवे से उन्नीस सौ चौरानवे के दौरान में ये वित्त मंत्रालय के मुख्य सलाहकार के रूप में कार्य कर चुके हैं और लगभग पंद्रह से अधिक सालों का वर्ल्ड बैंक में कार्य करने का इनके पास अनुभव है। अब बात आती है कि इससे पहले उपाध्यक्ष कौन थे? तो राजीव कुमार जो है इससे पहले नीति आयोग के उपाध्यक्ष थे। दो हज़ार सत्रह में इनकी नियुक्ति की गई थी। अब हम नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष की अगर हम बात करें तो पहले उपाध्यक्ष थे अरविंद पनगड़िया। नीति आयोग का गठन कब किया गया, यानी कि नीति आयोग अस्तित्व में कब आया, तो यह भी याद रखिएगा एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को योजना आयोग की जगह पर नीति आयोग का गठन किया गया, जो सरकार के एक थिंक टैंक के रूप में कार्य करता है। अगर आपसे सवाल पूछा जाए कि नीति आयोग क्या एक संवैधानिक निकाय है या फिर एक वैधानिक निकाय है, यानी कि स्टैचुरी बॉडी है, तो नहीं, नीति आयोग एक थिंक टैंक के रूप में कार्य करता है, यानी कि सरकारों को जो है वो सलाह देता है। तो अरविंद पनगड़िया जो है नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष, जब नीति आयोग का गठन हुआ था तो पहले उपाध्यक्ष के रूप में कार्य कर रहे थे। राजीव कुमार सेकंड इसके उपाध्यक्ष थे। अब सुमन बेरी जो है वो इसके तीसरे उपाध्यक्ष होंगे और इनका कार्यभार जो है वो कब से ये अपना कार्यभार संभालेंगे, तो फर्स्ट में से ये अपना कार्यभार संभालेंगे। अब यहां पर एक बात और ध्यान रखिएगा कि नीति आयोग के गवर्निंग काउंसिल के मेंबर कौन होते हैं, अगर आपसे पूछा जाएगा तो राज्यों के मुख्यमंत्री और साथ ही जो केंद्र शासित प्रदेश है वहां के उपराज्यपाल नीति आयोग के गवर्निंग काउंसिल के मेंबर होते हैं। क्लियर बात है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, यह भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, राष्ट्रीय पंचायती राज्य दिवस के संदर्भ में सत्य कथन है। बहुत इंपॉर्टेंट, हर एक पॉइंट को देखिएगा, हर एक पॉइंट में आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। हर एक शब्द को ध्यान से सुनिएगा और हो सके तो साथ में नोट्स बनाते चलिएगा। पहला, हर साल भारत सरकार द्वारा 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती दिवस के रूप में मनाया जाता है। एक एक ऑप्शन देखते चलते हैं, सही है या गलत है, और इसका एक्सप्लेनेशन भी करते चलते हैं। ठीक, ये बिल्कुल सही है। प्रत्येक वर्ष जो है 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि आपको याद है तिहत्तरवां संविधान संशोधन इसी दिन हुआ था और इसीलिए तिहत्तरवें संविधान संशोधन जो लागू हुआ था 24 अप्रैल को ही लागू हुआ था, इसलिए प्रत्येक वर्ष जो है 24 अप्रैल को क्या मनाया जाता है, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस। तो इसलिए पहला स्टेटमेंट सही हो जाता है। दूसरा स्टेटमेंट क्या कहते हैं, राष्ट्रीय पंचायत राज दिवस पहली बार 2010 में तत्कालीन पीएम मनमोहन सिंह द्वारा घोषित किया गया था। तो ये स्टेटमेंट भी सही हो जाता है। पहला जो पंचायती राज दिवस था वर्ष 2010 में मनाया गया था और उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री कौन थे, डॉक्टर मनमोहन सिंह, उन्हीं के द्वारा इसकी घोषणा की गई थी। तीसरा स्टेटमेंट क्या है, इस वर्ष तेरहवां राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के रूप में मनाया गया। ठीक है, दूसरे से अगर तीसरे को कंपेयर करोगे और काउंट करोगे तो ये तेरहवां ही होता है, तो इसीलिए तीसरा स्टेटमेंट भी आपका सही हो जाता है। इसलिए इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी। अब पंचायती राज से संबंधित कुछ यहां पर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। पहला पंचायती राज दिवस कब मनाया गया? आपको पता है 2010 में। इस साल कौन सा? तेरहवां पंचायती राज दिवस। 24 अप्रैल ही क्यों, यह भी मैंने बता दिया, क्योंकि तिहत्तरवां संविधान संशोधन इसी दिन लागू हुआ था। अब बात आती है तिहत्तरवां संविधान संशोधन की। तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन किस लिए हुआ था? पंचायती राज अधिनियम उन्नीस यानी कि राज्यों को यह अधिकार दिया गया था कि आप अपने राज्य में पंचायतों से संबंधित कानून बना सकते हैं। तो पंचायती राज को संवैधानिक अधिकार जो है तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बयानबे के तहत में दिया गया था। अब चौहत्तरवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? तो नगर पालिकाओं से संबंधित है। यह बात हो गई तिहत्तरवां संविधान संशोधन की। अब हम इसके अलावा कुछ और पॉइंट्स देखें तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत संविधान में कौन सा भाग जोड़ा गया? नौवां भाग जोड़ा गया, जिसमें पंचायतों का उल्लेख किया हुआ है। इसके अलावा एक पॉइंट और याद रखिएगा, संविधान का आर्टिकल कौन सा? 246। 246 क्या है? संविधान के अनुच्छेद 246 में राज्य विधानमंडल को यह शक्ति दिया गया है भारतीय संसद द्वारा कि आप पंचायतों से संबंधित अपना कानून बना सकते हैं। क्लियर बात है? तो इतने पॉइंट्स को आपको यहां पर ध्यान में रखना होगा। अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। एक एक स्टेटमेंट ध्यान से पढ़िएगा और एक एक स्टेटमेंट को मैं एक्सप्लेन करते चलूंगा लास्ट में ऑप्शन देखने के बाद। पहला स्टेटमेंट क्या कहता है? इसकी 20वीं बैठक अरुणाचल प्रदेश के पक्के बाग अभ्यारण्य में आयोजित की गई। ये Current affairs से रिलेटेड है, इसीलिए आपके यहां पर नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी का क्वेश्चन दिया गया है। तो इसकी जो 20वीं बैठक है अरुणाचल प्रदेश के बाघ अभ्यारण्य में ही किया गया है, ये आपका सही हो जाता है। कब किया गया है? तो 9 अप्रैल को जो है इसका बैठक किया गया और इसका बैठक पहली बार जो है प्रदेश, देश की राजधानी के बाहर किया गया है, यानी कि हर साल इसका जो आयोजन है वो दिल्ली में किया जाता था, पहली बार ऐसा है कि अरुणाचल प्रदेश में किया गया है। दूसरा स्टेटमेंट है, यह पर्यावरण वन जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत एक संवैधानिक बॉडी है, यानी कि क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी। ध्यान रखिएगा, दो तरह की बॉडीज होती है, एक होता है आपका स्टैचुरी, एक होता है आपका कॉन्स्टिट्यूशनल। तो ये संवैधानिक निकाय है या फिर वैधानिक निकाय है? तो आपको याद है ना, ऊपर देखिए नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की बात किया गया है, तो national tiger conservation authority act 2006 के तहत में इसे बनाया गया था, जो कि world wild life sanctuary protection act 1972 में अमेंड करके बनाया गया था। तो ये क्या हो गया? एक वैधानिक निकाय हो गया, यानी कि एक स्टैचुरी बॉडी हो गया, ना कि संवैधानिक निकाय। इसीलिए आपका सेकंड स्टेटमेंट जो है वो गलत हो जाता है। तीसरा स्टेटमेंट क्या कहता है? इसका गठन पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत किया गया है। नहीं, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत किया गया है, ना कि 86 के तहत। 1972 को 2006 में अमेंड किया गया, किस नाम से? पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस, दो हजार छह, अमेंडमेंट करके, संशोधन करके, और उसी के तहत में नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी का 2006 में गठन किया गया। तो ये तीसरा स्टेटमेंट भी आपका गलत हो जाता है। तो इसलिए इसका जो सी ऑप्शन है यही सही है। और न्यूज में क्यों है आपको पता है ना कि अरुणाचल प्रदेश में पक्के बाघ अभ्यारण्य में नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी का 20वां जो बैठक है वो आयोजित किया गया। अब आप लोगों को पता है कि नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी का गठन क्यों किया गया था। हमारे देश में बाघों को प्रोटेक्ट करने के लिए, इसका रख रखाव, इनकी देखभाल करने के लिए, इन्हें संरक्षित करने के लिए नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी का गठन किया गया है। और हर साल बाघों का 4 साल में एक बार जनगणना भी किया जाता है। और पहला जनगणना कब किया गया था? 2006 में। और इसके बाद प्रत्येक 4 साल में एक बार जो है वो जनगणना किया जाता है बाघों के ऊपर में। लास्ट जनगणना कब हुआ था? 2018 में। और इसके अनुसार बाघों की स्थिति किस प्रकार से हमारे देश में? लगभग 3000 बाघों की संख्या है। सर्वाधिक बाघ कौन से राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में है। दूसरे नंबर पे कौन सा आता है? कर्नाटक आता है। ठीक, और इस साल अगला रिपोर्ट आने वाला है 2022 में ही, तो ये बैठक इसलिए भी और इंपॉर्टेंट हो जाता है। सारे पॉइंट्स क्लियर है? चलिए आगे बढ़े। अगला, नेशनल माइनॉरिटीज कमीशन यानी कि राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के बारे में निम्न कथनों पर विचार करें। ऑप्शन ए यानी कि पहला स्टेटमेंट है, इसकी स्थापना राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बयानवे के तहत की गई है। तो बिल्कुल सही है आपका ऑप्शन है, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम यानी कि नेशनल माइनॉरिटीज कमीशन एक्ट 1992 के तहत में ही इसका गठन किया गया। गठन करने के पीछे का उद्देश्य क्या था? तो गठन करने के पीछे का इसका उद्देश्य था कि हमारे देश में जितने भी माइनॉरिटीज हैं, चाहे मुस्लिम हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, चाहे पारसी हो, चाहे जैन हो या फिर बुद्धिज्म हो, हमारे देश में इस एक्ट के तहत यानी कि इस कमीशन के अंडर में हमारे देश में छह माइनॉरिटीज हैं। छह माइनॉरिटीज कौन कौन से? जैसे मैंने आपको अभी नाम बताया, मुस्लिम, सिख, बुद्ध, ईसाई, पारसी और जैन। 2014 में सबसे आखिरी में कौन से जाति को माइनॉरिटी में शामिल किया गया था? तो जैन। ठीक बात। अब छह माइनॉरिटीज हैं इसके अंतर्गत में, तो पहला स्टेटमेंट आपका सही हो जाता है। दूसरा है, हाल ही में इकबाल सिंह लालपुरा को राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है। यह स्टेटमेंट भी आपका सही हो जाता है। और तीसरा, और इसीलिए यह न्यूज में है कि लालपुरा को यानी कि इकबाल सिंह लालपुरा को हाल ही में इस कमीशन का जो है वो प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है, इसलिए यह न्यूज में है। तीसरा, यह एक संवैधानिक निकाय है, तो ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाता है। संवैधानिक नहीं है, यह एक स्टैच्यूरी बॉडी है, यानी कि वैधानिक निकाय या फिर सांविधिक भी कह सकते हो, वैधानिक को ही, दोनों ही एक होता है, कंफ्यूज मत होइएगा। तो इसलिए बी जो है इसका सही आंसर हो जाता है।
वन और टू। ठीक बात, कुछ दिन पहले भी हम लोगों ने, समझ आ रही है ना, कुछ दिन पहले हम लोग माइनॉरिटीज के बारे में डिस्कस भी कर रहे थे, एक लेक्चर में मिसलेनियस वाले में हमने किया था। क्यों न्यूज में था? क्योंकि हाल ही में जब सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर किया गया था, उस याचिका में केंद्र सरकार से जवाब मांगा गया था। केंद्र सरकार ने कहा था कि राज्य अगर चाहे, क्योंकि उस दावे में कहा गया था कि भारत में छह ऐसे राज्य और तीन ऐसे केंद्र शासित प्रदेश हैं जहां पर हिंदू माइनॉरिटीज में है, तो जो अधिकार, जो संरक्षण माइनॉरिटीज को मिलता है तो उन राज्यों में हिंदू जो कि माइनॉरिटीज में है उन्हें भी यह संरक्षण और अधिकार और योजनाओं का लाभ मिलना चाहिए। तो केंद्र सरकार ने कहा था कि अगर राज्य सरकार चाहे तो वहां हिंदू को माइनॉरिटी घोषित कर सकती है या उनके लिए कानून बना सकती है। तो इसलिए वो न्यूज में भी था। और जब भी हम माइनॉरिटीज से रिलेटेड बात करते हैं तो माइनॉरिटीज के लिए आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन से आर्टिकल में इसका उल्लेख किया गया है। जैसे आर्टिकल हम 29 की बात करते हैं, कहीं भी विशेष रूप से परिभाषित नहीं किया गया है अलग, लेकिन अल्पसंख्यक यानी कि माइनॉरिटी का उल्लेख हमारे संविधान में जरूर है। जैसे हम बात करते हैं आर्टिकल 29 की, तो इसमें अगर किसी माइनॉरिटीज की विशेष भाषा हो तो उसे अपने भाषा के अधिकार और संरक्षण करने का अधिकार है। और इसी के अलावा अगर हम आर्टिकल 30 की बात करें तो अपने भाषा के आधार पर यानी अपने धर्म के आधार पर शिक्षण संस्थानों की ये स्थापना जो है वो कर सकते हैं। तो ये कुछ दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल इनके बारे में आप याद रखिएगा, आप याद रखिएगा। ठीक, चलिए आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान परिदृश्य में भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। ठीक बात, चलिए ऑप्शन ये यहां पर दिया हुआ है कि पिछले वित्त वर्ष यानी कि 2021 की तुलना में वित्त वर्ष यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2022 में भारत का व्यापार घाटा जो है वो कम हुआ है। व्यापार घाटा यानी कि ट्रेड डेफिसिट जो है वो कम हुआ है। अगर हम इसकी बात करें तो ये स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाता है, व्यापार घाटा कम नहीं हुआ है। अगर हम देखेंगे तो 2021 और 22 में भारत ने लगभग 417 बिलियन डॉलर का क्या किया, एक्सपोर्ट किया। लेकिन अगर हम इंपोर्ट की बात करें तो इसी ईयर यानी कि 2021 और 22 में हमने लगभग 610 बिलियन डॉलर का जो है वो इंपोर्ट किया। तो कहीं ना कहीं अगर इन दोनों के बीच में हम अंतर देखेंगे तो व्यापार घाटा बढ़ रहा है, ना कि घट रहा है। तो इसलिए ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाता है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि अप्रैल 2021 से मार्च 2022 के दौरान लगातार 12 महीनों तक जो हमने एक्सपोर्ट किया वो 30 अरब अमेरिकी डॉलर से ऊपर रहा। ये स्टेटमेंट हमारा सही हो जाता है क्योंकि हम एक्सपोर्ट की तरफ, आत्मनिर्भर होने की तरफ तेजी से बढ़ रहे हैं, इसलिए हमारा एक्सपोर्ट बढ़ रहा है। खासकर अगर हम एग्रीकल्चर सेक्टर में देखें तो हमारा एक्सपोर्ट जो है काफी तेजी से बढ़ा है और लगभग 50 बिलियन डॉलर का जो है वो आने वाले समय में लक्ष्य रखा गया है एग्रीकल्चर सेक्टर में एक्सपोर्ट करने का। तो जो सेकंड ऑप्शन है यानी कि बी जो है केवल दो, ये सही हो जाता है। ठीक, कुछ इंपॉर्टेंट आंकड़े हैं, इस तरह से आंकड़े पर भी आधारित क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए ये आपको याद होना चाहिए। चलिए अगला, भारत के रुपए कार्ड को स्वीकार करने वाले देश हैं। भारत का स्वयं का रुपए कार्ड, जैसे आप वीजा यूज, यूज करते हो वो किसी और कंट्री का है, मास्टर कार्ड यूज करते हो वो किसी और कंट्री का है, लेकिन खुद का हमारा बनाया हुआ रुपे कार्ड है जिसे कि 2012 में बनाया गया था। और अब तक भारत के अलावा और कौन-कौन सा कंट्री है जिसने रुपे कार्ड को एक्सेप्ट किया है। इसे कंट्रोल किसे किया जाता है रुपे कार्ड को, याद रखिएगा आरबीआई के द्वारा। अब भूटान भी रुपे कार्ड को एक्सेप्ट कर चुका है, सिंगापुर भी रुपे कार्ड को एक्सेप्ट कर चुका है, यूएई भी रुपे कार्ड को एक्सेप्ट कर चुका है। और रुपे कार्ड को एक्सेप्ट करने वाला चौथा जो देश बना है वो है आपका नेपाल। तो अगर आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि रुपे कार्ड को एक्सेप्ट करने वाला हालिया देश कौन सा है या चौथा देश कौन सा बन गया है, तो आंसर होगा आपका क्या, नेपाल। समझ आ रहा है? आ रहा है, ठीक। चलिए, तो इस तरह से ये जो चारों स्टेटमेंट है वो सही हो जाता है, इसलिए ऑप्शन डी हमारा सही हो जाता है। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट और याद यहां पर रखना है कि नेपाल ने हाल ही में यूपीआई को यानी कि भीम यूपीआई को भी एक्सेप्ट किया है पेमेंट के लिए। और भारत में आपको पता है जब से यूपीआई लागू हुआ है ना, तब से लेकर रिकॉर्ड ट्रांजैक्शन यूपीआई के थ्रू हुए हैं। और आज के समय पर हर कंज्यूमर का फेवरेट जो you, payment transfer का ऑप्शन बना है वो यूपीआई बना है। और लगभग साढ़े आठ लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का ट्रांजैक्शन जो है वो यूपीआई के थ्रू हुआ है। और यूपीआई को लॉन्च कब किया गया था अगर आपसे पूछा जाए तो 2016 में नोटबंदी के बाद इसे लॉन्च किया गया था भीम यूपीआई को। क्लियर बात है। चलिए आगे बढ़े। अगला, हाल ही में आपको पता है कि अभी रूस और यूक्रेन का वॉर चल रहा है और इसके बीच में हाल ही में रसिया का एक मिसाइल बहुत न्यूज में आया। वो बहुत भारी भरकम मिसाइल है, बहुत ताकतवर मिसाइल है, लगभग एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में मार करने की क्षमता रखता है, यानी कि 18,000 से अधिक किलोमीटर की उसकी क्षमता है मार करने की। तो इसीलिए इसका नाम है आर एस ट्वेंटी एट सरमत। इसके बारे में याद रखिएगा और इन कथनों पर विचार कीजिए कि कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही है या फिर गलत है। पहला स्टेटमेंट आपका दिया हुआ है, यह एक अंतर महाद्वीपीय यानी कि इंटरकॉन्टिनेंटल रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है, तो यह स्टेटमेंट आपका बिल्कुल सही हो जाता है। इसे रूस ने बनाया है, बिल्कुल सही है। तीसरा है यह दुनिया की सबसे भारी भरकम मिसाइल है। यह भी सही है कि यह दुनिया का सबसे भारी भरकम मिसाइल में से एक है। इसकी रेंज 18,000 किलोमीटर से अधिक है, यह भी सही है, इसलिए इसका डी ऑप्शन जो है वो सही हो जाता है। तो इस मिसाइल से रिलेटेड इतने पॉइंट्स को कम से कम आप याद रखिएगा। किस देश का मिसाइल है, क्यों न्यूज में है, इसको भी याद रखिएगा, और इसकी खास बात क्या है ये भी आपको याद होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन है छत्तीसगढ़ से रिलेटेड, क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहां पर हम छत्तीसगढ़ से भी रिलेटेड देख लेते हैं जो हालिया एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है या आने वाले एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट हो जाता है। हाल ही में खैरागढ़ में बाई इलेक्शन हुआ क्योंकि वहां के विधायक जो थे देवव्रत सिंह, उनका निधन हो गया था, तो उसके बाद वो सीट खाली हो चुका था और खाली होने के बाद अब इस सीट पर चुनाव हुआ और फाइनली जो जीत कराई है उनका नाम क्या है, श्रीमती यशोदा वर्मा। यशोदा वर्मा जो है वो कांग्रेस की अब विधायक हैं। तो क्वेश्चन था हाल ही में खैरागढ़ के विधायक चुने गए श्रीमती यशोदा वर्मा चुनी गई है। ये लगभग 20,000 वोटों से जीत कर आई हैं और इन्होंने किसे हराया है, तो कोमल जो कि भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी थे, इन्होंने ये जो है हारे हैं किससे, यशोदा वर्मा से। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रखिएगा। छत्तीसगढ़ में विधानसभा की सीटें कितनी हैं, 90, और इस 90 सीटों में से 15 सीटें जो हैं वो महिलाएं अब विधानसभा में पहुंची हैं। अब यहां पर एक फैक्ट याद रखिएगा कि पूरे देश भर में जो अगर हम परसेंटेज के हिसाब से देखें तो छत्तीसगढ़ की महिलाओं का परसेंटेज विधानसभा में सर्वाधिक है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखिएगा। अब आपको नीचे एक कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि अब 90 विधानसभा में से कांग्रेस विधायकों की संख्या कितनी है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। अब एक फैक्ट और याद रखिएगा, अगर हम राज्यसभा की बात करें या वुमेन एम्पावरमेंट में भी आपका काम आ सकता है। राज्यसभा में छत्तीसगढ़ की 5 सीटें हैं, 5 में से 3 सीटें जो हैं वो महिलाओं के पास में है। कौन कौन सा, फूलोदेवी नेताम, छाया वर्मा और इसके अलावा सरोज पांडे। तो 3 जो राज्यसभा की सीटें हैं वो किसके पास है, महिलाओं के पास है। छत्तीसगढ़ में 11 लोकसभा की सीटें हैं और 11 लोकसभा की सीटों में से 3 सीटें जो किसके पास है, वो महिलाओं के पास है। तो इतने फैक्ट्स को भी आप याद रखिएगा, वुमेन एम्पावरमेंट से रिलेटेड आपका काम आ सकता है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में छत्तीसगढ़ शासन की किस योजना को राष्ट्रीय स्तर पर एलेटस इनोवेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है आपके पास मोर जमीन मोर मकान योजना, छत्तीसगढ़ नोनी सुरक्षा योजना, पढ़ाई तुहर द्वार योजना या गोधन न्याय योजना। तो हाल ही में गोधन न्याय योजना के को जो है एलेट्स इनोवेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। कौन से कैटेगरी में? एग्रीकल्चर इनोवेशन के कैटेगरी में हाल ही में जो है गोधन न्याय योजना को सम्मानित किया गया है। और इससे पहले वर्ष 2021 में गोधन न्याय योजना को सिल्वर स्कॉच अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। यह फैक्ट भी याद रखिएगा। गोधन न्याय योजना की हम बात करते हैं तो 20 जुलाई 2000 20 जुलाई 2020 को इस योजना की शुरुआत की गई थी हरेली हरेली तिहार के अवसर पर। बात समझ आ रही है? गोधन न्याय योजना के तहत क्या होता है? तो गोधन न्याय योजना के तहत में गोबर की खरीदी की जाती है, दो रुपए प्रति किलो के हिसाब से गोबर खरीदी किया जा रहा है। और इस गोबर से क्या किया जाता है? तो महिला स्व सहायता समूहों द्वारा वर्मी कंपोस्ट खाद का निर्माण किया जाता है, जिसकी दस रुपए कीमत पर इसकी बिक्री की जाती है। तो इस तरह से गोधन न्याय योजना के बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको पता होना चाहिए। अगला, हाल ही में प्रदेश में राष्ट्रीय जनजाति साहित्य महोत्सव 2022 का आयोजन किया गया। ये आपको यहां पर बताना है। ऑप्शन ए है 20 से 24 अप्रैल, 19 से 21 अप्रैल, या फिर 20 से आपका 24 मार्च, या फिर 19 से 21 मार्च। तो ये जो है 19 से 21 अप्रैल 2022 इसका क्या होगा? सही आंसर होगा। कहां इसका आयोजन किया गया? Raipur में किया गया। Raipur में कहां? तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम में इसका आयोजन किया गया। राष्ट्रीय जनजाति साहित्य महोत्सव का उद्देश्य क्या था? तो जनजातियों के प्रति या फिर उनके लिए जो कार्य किया जा सकता है साहित्य के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में बेहतर कार्य करके उनकी उपलब्धियों को, उनके आर्ट एंड कल्चर को लोगों के सामने लाना, यही इसका उद्देश्य था। तो इसे भी आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रदेश के किस जिले में हमर लैब का शुभारंभ किया गया? हमर क्लिनिक लैब भी, इसे हमर क्लिनिक भी कह सकते हो या फिर हमर लैब भी कह सकते हो। तो कौन से आ, किस जिले में इसका शुभारंभ किया गया? तो अंबिकापुर में, यानी कि सरगुजा में इसका शुभारंभ किया गया है। उद्देश्य क्या है? तो अंबिकापुर में लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए इसका शुरुआत किया गया है और लगभग 15 क्लिनिक का स्थापना किया गया है। यहां पर 20 से अधिक अलग-अलग टेस्ट किए जाएंगे और उस टेस्ट के आधार पर दवाएं भी वितरित की जाएंगी। तो इस तरह से 11 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने पिछले हफ्ते के Current affairs के MCQs बेस्ड पे डिस्कस किए हैं। क्वेश्चंस भी बहुत वैरायटीज के थे, तो उम्मीद करता हूं कि आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। सेशन पसंद आए तो लोगों तक जरूर शेयर करें और हां, पीडीएफ आपको अलग से किसी भी लेक्चर का प्रोवाइड नहीं कराया जाएगा। जो मंथली मैगजीन आती है, सारे लेक्चर्स के पीडीएफ वहीं पर कंपाइल किए गए हैं, बहुत बेहतरीन, बहुत सुंदर तरीके से, और आपके पास में बहुत कम मटेरियल होगा। आप एक बार उस मैगजीन को परचेस करके अपने घर में रखें और उसी से रिवीजन करें, उसी से नोट्स बनाए, बहुत बेहतरीन बना है। ठीक, चलिए तो आज के इस लेक्चर में फिलहाल इतना ही। Thank you.